Hello friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने वाले निफ्टी और बैंक निफ्टी का कल के लिए। कल मंथली एक्सपायरी है एंड 30 june के लिए, तो हम लोग देखने वाले कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी, हमारा प्लान क्या रहना चाहिए, मार्केट में क्या हो सकता है और कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेगी। एट द सेम टाइम अगर फ्रेंड्स आप लोग कंटिन्यू हमारा एनालिसिस देख रहे होगे, दो दिन का नहीं, आठ दिन का नहीं, पूरे महीने भर का देख लीजिए, आपने देखा होगा कि हमारी लेवल्स और हमारा जो प्लान होता है वो कितना अच्छे से काम करता है। तो यस्टरडे एज यूजुअल जैसे आप लोग Telegram पे जाओगे तो अगर आपने अभी तक Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया होगा, हाँ मैं पहले बता दूँ, टिप्स वगैरह मैं नहीं देता, टिप्स के लिए आना है तो नहीं आए तो भी चलेगा, बट बहुत कुछ लर्निंग मिलेगा। अगर मॉर्निंग पे आप देखते हो तो मॉर्निंग में मैंने आप लोगों को यहाँ पे जैसे ही लेवल्स भी अपडेट कर दी थी and the market was opening here, तो मैंने यहाँ पे कहा था कि सेटल होने देते तब तक कुछ नहीं करते, and exactly after fifteen minute thirty minute market gave the breakout. जब ये ब्रेकआउट कर लिया था ना, at the same time I just entered, क्योंकि देखो क्या हुआ था, मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो गई थी, अब मार्केट यहाँ पे सेटल भी हो गया था and at the same time यहाँ पे इतने गैप डाउन की वजह से और निगेटिविटी इतनी है मार्केट में, तो कोई ऑब्वियसली निगेटिव मतलब पॉजिटिव की तरफ ट्रेड करने के लिए रेडी नहीं रहेगा, ठीक है। तो I did exactly opposite thing, तो मैंने 15,700 के कुछ कॉल्स उठाए थे, ऑब्वियसली मैं अपडेट करता हूँ तब तक तो थोड़ा पाँच छः पॉइंट इधर उधर मूवमेंट हो ही जाती है, ठीक है। अब उसके बाद में आप देखो कि जैसे अगर सस्टेन नहीं होता तो मैं उसमें निकाल दूंगा, but at the same time I took another trade also, ठीक है। वो मैंने आपको फिर बाद में दिया था, कहाँ पे दिया था मैं बताऊंगा आपको कि ये ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पे रिटेस्ट हुआ और रिटेस्ट करके ऊपर की तरफ चला गया, ठीक है। तो people also made good money the same. अगर यहाँ पे देखो जब ये कैंडल बनी ना, तो मैंने, मेरा तो यहाँ से सेल था, ठीक है, ये रिटेस्ट हुआ तब भी मैंने अपना पुट को नहीं निकाला 15,700 के। उसके बाद में जब मार्केट ऊपर गया तो यहाँ पे एक कैंडल बनी जहाँ पे आप देख सकते हो रेड, रेड बन के जब थोड़ा सा ऊपर जा रहा था ना, आप देखो this was a perfect entry कि जिन लोगों ने यहाँ पे एंट्री, देखो मेरा इस स्क्रीनशॉट भेजने का मीनिंग है कि जिन लोगों ने यहाँ पे ऊपर जाने के बाद नीचे आके रिटेस्ट पे एंट्री मिली होगी, यहाँ पे नहीं तो यहाँ पे मिली होगी, तो उन लोगों को फिर से एक छोटा सा डिस्टेंस बच चुका है, यहाँ से वो फिर से एक एंट्री ले सकते हैं। एट द सेम टाइम मैं आपको बता दूं कि ये मैंने स्क्रीनशॉट भी भेजा था कि twelve thirty four twenty seven को मैंने खुद एंट्री की थी 15,700 के पुट में, कुछ लॉट्स और बढ़ा दिए थे, 62 पे सेल किया था एंड 62 पे सेल करने के बाद तुरंत वो 58 टू 59 आ चुका था, लेकिन मैंने तुरंत आप लोगों को वो दे दिया। मैंने ट्रेड देने की वजह से नहीं देता हूँ, आपको सिखाने के लिए देता हूँ, ठीक है। अगर मैं नहीं लिखता तो फिर मैं आपको बता पाता तो वो सारी बातें में जो होती ना वो हवे में होती कि हाँ शायद कर देता। तो मेरा तो सिंपल सा फंडा है कि एनालिसिस करते हो तो ट्रेड कर सकते हो उस एनालिसिस पे, तो कोई मीनिंग है, नहीं तो बातें तो दुनिया भर की एनालिसिस कोई भी बच्चा भी कर लेगा, ठीक है। अब वहाँ पे क्या होता है कि 62 पे हम लोगों ने सेल किया, अब देखो कि वो थोड़े ही देर में 2-4 मिनट में 54 पे आया। अगर यहाँ पे जब मैंने दिया था वो तो 59 के आसपास चल रहा था, यहाँ से अगर आप किसी को, किसी ने अगर चाहा, मतलब कोई चाहता और उसको सेल कर देता 59 पे, तो इसका लो जो लगा है वो 34 पे लगा है। सो यू कैन सी, अब ये बड़ी, ये ऊपर जाने के बाद यहाँ पे मैंने वेट किया कि आई वॉज थिंकिंग कि थोड़ा सा ऊपर चले जाए या फिर मार्केट यही सेटल हो जाए तो मुझे पुट में प्रॉफिट होगा।
बट कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें अगर आप देखोगे तो मैं आपको बता दूँ किस तरीके से हुई। अगर आप आते हो यहाँ पे कि सबसे पहले देखो 15,700 का पुट जो मैंने सेल किया था, ऑलमोस्ट ये सेकंड कैंडल जो बनी ना, यहीं पे मैंने एंट्री कर ली थी कम क्वांटिटी में, फिर मैंने क्वांटिटी बढ़ा दी। अब यहाँ पे देखो कि जो मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ ना, जो कल के दिन का लो था, ये पहले ये लगा हुआ था फिफ्टी फाइव रुपीज़, ठीक है, आज यहीं पे क्लोजिंग हुई, आप देख लो। तो कहीं ना कहीं मेरा जो टारगेट था ये 55 पे आ जाए। 55 पे आने के बाद इसने एक बाउंस दिया, ठीक है, 64 तक, और इसी बाउंस में जब ये ऊपर गया तो 67 का हाई लगाया, और जब ये तुरंत नीचे आ रहा था तो इस लेवल पे, इस लेवल पे हमने इसको पकड़ा और मैंने आपको भेजा था। और जब आप इसे सेल करते तो शायद आपको यहाँ कहीं तो भी 59 पे मिलता, लेकिन 59 के बाद आप तुरंत देखो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हुई, ऑलमोस्ट लो लगाया इसने 35 का, ठीक है, 35 के ऑलमोस्ट आप देख सकते हो यहाँ पे 35.5 का। तो यहाँ पे है ना कि मैं तो यहाँ पे भी नहीं निकला, मैं आपको बता दूं, जब ये बड़ी मूवमेंट हुई ना ऊपर के ऑलमोस्ट 55 तक की, तब भी मैं नहीं निकला था, आपको मैसेज Telegram पे भी दिखेगा। उसके बाद में जब ये नीचे आया तो ये जो 15 मिनट की कैंडल है, तो मैंने इसके हाई के ऊपर फिर इस एसएल को लगा दिया and I exit the particular option ये 45 पे, क्योंकि अब यहाँ पे रुक के कोई मतलब नहीं था। अगर ये कैंडल बनने के बाद ये सीधा नीचे आके यहाँ पे रुकनी चाहिए थी 36 के बाद, और फिर नया लो बनता था, ठीक है। मैं आपको कंटिन्यू बता रहा था कि नया लो बनेगा, पहले तो स्टार्टिंग में 50 का लो था, वो भी ब्रेक हुआ, तो उसके बाद में मैंने यहाँ पे एग्जिट का प्लान बना लिया, और आप देखोगे निफ्टी में तो वो चीज़ें सारी आप लोगों को समझ में आई आएगी। तो सबसे पहले देखते हैं निफ्टी के चार्ट में दो मिनट में एनालिसिस कर लेते हैं कि आज के डेट में क्या हुआ है। देखो मॉर्निंग में मार्केट ओपन हुआ, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, और आगे के कल, कल क्या करेंगे वो भी सारी चीज़ें देखने वाले। अब देखो मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के बाद फर्स्ट 15 मिनट पे ऑब्वियसली कि हमारी जो कल की लेवल थी वो लेवल ने, मतलब इस लेवल को इसने ब्रेकआउट कर दिया। ब्रेकआउट करने के बाद फिर ये कैंडल बनी। अब हमारी जो लेवल थी जो मैंने आपको कल बताया था 748 की, तो ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद रिटेस्ट लिया, परफेक्ट रिटेस्ट इसे कहते हैं, ठीक है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि रिटेस्ट हमेशा हो, कभी-कभी ना होगा भी नहीं। देखो यहाँ पे हुआ, जिसने यहाँ पे एंट्री मिस कर दी ना वो ऊपर गया, फिर यहाँ पे आपको एक परफेक्ट एंट्री दिया। कुछ मेरे कोर्स के लोग हैं उन्होंने यहाँ पे एंट्री की, मुझे मैसेज भी भेजा उन्होंने, और देखो फिर तुरंत मार्केट कंटिन्यू हमारे अपर टच को गया। But at the same time आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, जब ये ऊपर जाने के बाद है ना, ये जो रेड कैंडल बनी, यहाँ पे मैंने आप लोगों को वो ट्रेड लिया था, मतलब आपको दिया था, मतलब मैंने लिया था और आपको भेजा था। तो उसके बाद में देखो अपसाइड मार्केट, अब ये जो मार्केट कैंडल ये नीचे आया ना, फिर ये रिवर्स हो गया, फिर एक कैंडल बनी। अब इसके बाद में जब ये लो टूटा ना, आपको मैं बताता हूँ लॉजिक क्या है इसके पीछे, एग्जिट का प्लान कैसे किया जाता है। देखो मार्केट नीचे आया, शायद ये हमेशा अप और डाउन होते, कभी भी मार्केट गया नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर जा सकता है। पैटर्न को समझना है, बाकी हम लोग सारे पैटर्न देखते तो नहीं। ये देखो ऊपर गया, आया नीचे, ऊपर गया, फिर नीचे आया इस कैंडल में, फिर ऊपर गया, ये नीचे आया। अब ये जो ग्रीन बनी ना, इसने हाई को तोड़ देना चाहिए था और ऊपर जाना चाहिए था। कहाँ तक? तो I was expecting कि यहाँ तक तो भी जाए, यहाँ तक चले जाता तो ऑप्शन रहता था पच्चीस रुपये का, ठीक है। और फिर ये यहाँ तक भी आता तो कोई टेंशन नहीं था, फिर एक नहीं बट ये पैटर्न कहीं ना कहीं आपको दिखेगा कि ये ब्रेकआउट हो गया। एग्जिट प्लान कैसे बनाया जाता है, यहाँ पे तो हमारा ऑलमोस्ट एग्जिट का प्लान बन चुका था 850 पे, राइट। यहाँ पे एग्जिट कर जाए, अब यहाँ पे क्लोज कर रहा है, वेट कर रहा है, तो ऑब्वियसली मैं वेट करूँगा। इसके बाद में जब ये नीचे आया, उसके बाद में ग्रीन कैंडल बनाया, तो देयर वॉज अ होप कि मुझे लगा कि अभी फिर से ये ऊपर की तरफ चला जाएगा। लेकिन at the same time I planned my SL कि अगर ये लो टूटता है तो निकल जाए, उसके बाद में देखो मार्केट नीचे आए, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, बहुत लोग इस ट्रेड को कैप्चर करना चाहते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है ना, आपने पुट बाय किया है यहाँ समवेयर, ये नीचे आएगा फिर ऊपर चला जाएगा, आपके पुट के प्रीमियम जाएंगे। और जब ये मूवमेंट हुई भी ना तो पुट के प्राइसेस इतने नहीं बढ़े, ठीक है। बढ़ेंगे, आपको दिखेगा एट टू एंड, आपको यहाँ दिखेगा, यहाँ पे ऑप्शन कितने का है, 45 का, यहाँ पे कितना है 55। लेकिन ये 45 टू 50 के जो मूवमेंट है ना, जो ट्रैवल है, वो बड़ा खतरनाक होता है। कोई भी पुट ऑप्शन आप 45 ले लो, एंड पे 55, आपको जब ये नीचे आई कैंडल ऊपर जाएगी, फिर नीचे आएगी, फिर ऊपर आएगी। अब इसमें हमेशा डर लगता है आप यहाँ तक नहीं रुक पाते हो, ठीक है। तो इसीलिए मैं ऐसे चीज़ों को, किसी ने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर दे रहा हूँ, तो ऐसे जनरली ट्रेड को अवॉइड करते हैं। अगर बैंक निफ्टी को देखें तो उसको भी एक मिनट देख लेते हैं। बैंक निफ्टी ने देखो क्या हुआ, बैंक निफ्टी में तो कोई खासा ट्रेड बना नहीं, क्योंकि नीचे की मैं खुद बैंक निफ्टी को ट्रेड नहीं करता, ठीक है। बट आपको दिखेगा कि bank Nifty gap down opening हुई, कंटिन्यू साइडवेज टू अपवर्ड रहा और एग्जैक्टली हमारे लेवल पे जाके, यहाँ पे आपको और एक चीज़ दिखाऊंगा, ऊपर गया, यहाँ पे इस लेवल को टच किया, नीचे आया और फिर इसने रिटेस्ट करके फिर यहाँ से घूम गया। अब ये छोटा सा ट्रेड यहाँ पे बनता था, यहाँ से बोलो या यहाँ से बोलो, there was a two opportunity to enter कि हम यहाँ पे कॉल सेल कर सकते थे। बट यहाँ पे दिक्कत थी कि निफ्टी में आप पॉजिटिव हो, बैंक निफ्टी में निगेटिव जाओगे, और कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी जहाँ पे पहले पंद्रह मिनट का क्लोजिंग था वहीं पे क्लोज हुआ है। जैसे मैंने कल भी कहा था, मैंने आप लोगों को, मैं बताऊंगा आगे वो पॉइंट्स कि कितना इंपॉर्टेंट होता है कि कल मैंने आप लोगों को ये बोला था कि बैंक निफ्टी थोड़ा सा कमज़ोर दिखाई दे रहा है, वीकनेस है। अब वो रीज़न भी मैंने चार्ट पे भी बताया था आपको डेली और वीकली में। तो कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी में वो कमज़ोरी आज के डेट में दिखाई। एट द सेम टाइम जो वहाँ पे आप इंडियन रूपी देखोगे तो वहाँ पे वीकनेस है, तो कहीं ना कहीं बैंक सेक्टर में भी वीकनेस आएगा। But at the same time अगर आप जाके देखोगे तो रिलायंस में स्ट्रेंथ थी आज, तो रिलायंस में स्ट्रेंथ थी तो निफ्टी को वो बेचारा ड्रैग करके चला गया and we got our target. तो कहीं ना कहीं ऑब्वियसली मैं जिस इंडेक्स को ट्रेड करता हूँ मैं उस पर ज़्यादा फोकस करूँगा क्योंकि मुझे ट्रेड करना है, ठीक है। मुझे सिर्फ एनालिसिस नहीं करने, मुझे इससे पैसे नहीं मिलते। If I trade then I will get the money. तो कहीं ना कहीं मुझे आगे जाना है तो मुझे जो इंडेक्स मिलता है मैं उस पर ज़्यादा फोकस करता हूँ। ऑब्वियसली बैंक निफ्टी को मैंने इतना फोकस नहीं किया, बट आपको बता दूं कि यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी थी, अगर कोई कॉल सेल करता तो अच्छा प्रॉफिट बन जाता था।
इस सेशन में, और बाकी लोगों ने जिनको पता ही है कि यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी कॉल सेल करने की, राइट। बाकी तो और कुछ नहीं था। अगर किसी ने सुबह स्ट्रैंगल के बना के गया होगा या फिर स्ट्रैडल भी बना के गया होगा तो बैंक निफ्टी में अच्छा पैसा बना होगा, क्योंकि वेनसडे था तो अच्छा डिके तो हंड्रेड परसेंट मिला है। Now at the same time हम लोग कल के डेट पे क्या कर सकते हैं, कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल है, तो अभी सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारा मार्केट तो ऑब्वियसली fifteen thousand seven eight three पे क्लोज हुआ है, राइट। अभी हम लोग एसजीएक्स निफ्टी को देखते हैं ना, तो देखो इसमें क्या है ना, हमारा मार्केट यहाँ पे क्लोज हुआ है। देखो सेलिंग तो आई, हमारा मार्केट यहाँ पे कहीं ना कहीं क्लोज हो गया, यहाँ पे हाई लगाया, उसके बाद में क्लोज यहाँ पे हो गया। अब एसजीएक्स ने का, क्या किया उसके बाद, यहीं पे हमारी एक इंपॉर्टेंट लेवल है सेवन फिफ्टी एट के एसजीएक्स में। अब यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। अब देखते हैं इसको ब्रेकआउट करता है यानी ऊपर जाएगा तो और एक हर्डल आपको 875 पे दिखेगा और अल्टीमेट जो हर्डल है 944 और 995 के आसपास एसजीएक्स में दिखाई देंगे। अब क्या करेगा उसके ऊपर देखते हैं आगे, मैं आगे और आपको पॉइंट्स बताऊंगा। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोगों को यहाँ पे समझनी है। हम लोग डाउ जोन्स को भी देखते हैं। अब डाउ जोन्स को देखें ना तो कल के डेट में मार्केट भले ही डाउ जोन्स आपको दिखाई देगा कि 31,400 से 200 पॉइंट का गैप अप ओपनिंग हुई और यहाँ से 600 से ऑलमोस्ट 885 और 250 पॉइंट की 280 पॉइंट के ऊपर मूवमेंट हुई, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाया। कहीं ना कहीं ऊपर के लेवल से रेजिस्टेंस था, तो वो रेजिस्टेंस लेके हुए मार्केट नीचे की तरफ आया डाउ जोन्स। अब यहाँ पे क्या रीज़न मिला, मार्केट तो रीज़न ढूंढ ही लेता है। क्या था, कहीं ना कहीं कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डेटा जो होता है ना वो ऑलमोस्ट जो 52 इयर्स में सबसे लोएस्ट या वर्स्ट आया हुआ है, उस वजह से कहीं ना कहीं वहाँ पे सेलिंग आ गई। तो ये आपको क्लियरली दिख रहा होगा। फिर यहाँ पे मार्केट इस वजह से एडजस्ट भी नीचे गया and obviously there will be the impact of the ये सारी चीज़ों का नैस्डैक को या डाउ जोन्स को वर्ल्ड मार्केट में इंपैक्ट तो रहता ही है। तो कहीं ना कहीं उस वजह से एडजस्ट में भी वो मंदी देखी गई और ऑब्वियसली हमारा मार्केट भी गैप डाउन ओपन हुआ। अगर हम लोग और देखते हैं कि चलो नैस्डैक भी सेम पैटर्न बना है, कुछ अलग चीज़ तो है नहीं, वैसे ही सेलिंग आई हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे डाउ जोन्स कल क्या करेगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्या होता है। आज देखो अभी क्या होने वाला है ना, तो basically there is a GDP data. अब ये जो जीडीपी डेटा मार्केट में आने वाला है, जो जीडीपी डेटा आने वाला है वो यूएसए का है। अब यूएसए का जो जीडीपी डेटा है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट है। कहीं ना कहीं आप लोगों को एक बात तो पता चल रही होगी, क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं टैंक किए जा रहे हैं ऊपर के लेवल से। जब भी मार्केट जाता है तो कहीं ना कहीं शार्प सेलिंग या प्रॉफिट बुकिंग जिसे कह सकते हैं वो आ रहा है। क्यों आ रहा है? कहीं ना कहीं मार्केट में नीचे की तरफ जाने का रुख ज़्यादा है, कई दिनों से हम देख रहे हैं एट द सेम टाइम, और पहले से फॉल तो हो चुका है। द रीज़न बिहाइंड दैट, कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन एक वजह है, एट द सेम टाइम आगे आने वाला जो कहीं ना कहीं संभावित एक रिसेशन हो सकता है, अब वो रिसेशन आएगा तो मार्केट में इंपैक्ट तो रहेगा। अब कहीं ना कहीं पूरे दुनिया में चर्चा शुरू है कि रिसेशन आ सकता है, भयंकर रिसेशन आ सकता है। डाउ जोन्स पंद्रह हज़ार पे मिलेगा, बीस हज़ार पे मिलेगा, ठीक है, देखो वो मिलता है नहीं मिलता that is very different part, but somewhat कहीं ना कहीं ये जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डेटा है ये कंफर्म करेगा कि जो रिसेशन का डर है वो सही में है या फिर ऐसे ही कुछ चल रहा है। अगर वो अच्छा चीज़ है, वहाँ से आउटकम्स अच्छे आ जाते हैं तो there will be the impact कि डाउ जोन्स फिर ऊपर जा सकता है एंड उसका कुछ आउट मतलब वोलेटिलिटी मार्केट में रहेगी जब रिजल्ट्स आएंगे। एट द सेम टाइम वहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट मूवमेंट बड़ी करने की कोशिश करेगा। तो अगर यहाँ पे मूवमेंट हो जाती है तो चांसेस आर वेरी हाई कि अगर वहाँ पे मूवमेंट हो जाती है तो ऑब्वियसली हमारा मार्केट को भी वो इम्पैक्ट कर सकता है and there will be the possibility of the gap up and gap down instead of कि that the those thing you are considering कि जैसे अभी हम लोग जो कंसिडर कर रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि निफ्टी अभी पॉजिटिव है, ठीक है, या बैंक निफ्टी पॉजिटिव है, ये चीज़ों को अभी अभी प्राइस एक्शन ये चीज़ें आप देखोगे ना कि देखो ये नीचे गिर रहा है तो हम लोग पुट बाय करते हैं मार्केट नहीं, ये बड़ा मुश्किल है यार। क्योंकि क्या होता है ना, चीज़ें आप समझो कि आज कल देखो मार्केट यहाँ से गैप डाउन ओपन हुआ, सपोर्ट लिया, ऊपर की तरफ अच्छे मूवमेंट किया, आज गैप डाउन ओपन हुआ, कल का और आज का मार्केट देखोगे ना तो आपको एक चीज़ दिखेगी, यहाँ से लेके यहाँ तक, एट द सेम टाइम यहाँ से लेके यहाँ तक कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं। कल भी हम लोगों ने यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि 709 से इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ से उठाया, ये हमारी एक इंपॉर्टेंट लेवल थी 748 पे हम लोगों ने यहाँ पे बाइंग की, हमें ऊपर के टारगेट्स मिल गए। हाँ, यहाँ तक नहीं गया मैं, पहले ही निकल गया, बट मिल गए। आज के डेट में भी वही पैटर्न बना है कि मार्केट ओपन हुआ, यहाँ से सपोर्ट उठाया हम लोगों ने, यहाँ से मैंने आज थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा ली थी, कॉल भी बाय कर लिए थे और पुट भी मैंने <laughs> सेल कर दिए थे, तो I was buyer and seller both. तो ठीक है, अच्छा प्रॉफिट बना इस जगह पे। तो कहीं ना कहीं कॉल तो मैं निकल गया, ठीक है, I am telling you, call में मेरे को इतना कॉन्फिडेंस नहीं आता है क्योंकि एक्सपायरी का एक दिन पहले कॉन्फिडेंस नहीं आता है, मतलब they are the technical reasons, क्योंकि ये, ये यहाँ पे हम लोग बाय करेंगे, ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, कॉल जैसे के तैसे नहीं जाएंगे, फिर उसको बढ़ने के लिए फिर से डेल्टा लगेगा, अब ये डेल्टा इतना मूव होगा तो प्रॉफिट मिलेगा, फिर रेड कैंडल में हम डर जाएंगे। तो कहीं ना कहीं हम लोग जो पुट सेल करते हैं तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस ज़्यादा रहता है पर्सनली मुझे, ठीक है। अब वो शायद किसी को हो ना हो, सबके लिए अलग हो सकता है। तो I can hold my continue trade, यहाँ पे किया तो एंड तक मैंने टॉप तक उसको कैरी करने की कोशिश की, कहीं ना कहीं यहाँ पे मैं निकल गया। तो somewhat it is very important कि आपको सिमिलरिटी चार्ट में बहुत दिखेगी। तो ये बोलना बहुत मुश्किल है कि अगर मार्केट अभी यहाँ से नीचे आया हुआ है तो ये ऊपर नहीं जा सकता या नीचे नहीं जा सकता। मोटा मोटा देखिए तो ऊपर के इसमें आपको 915 की ये जो जोन है ये एक रेजिस्टेंस का जोन है, अगर गैप अप हो जाता है तो कहीं ना कहीं 916 वगैरह का रेजिस्टेंस रहेगा और नीचे ऑब्वियसली 15,700 का एक अच्छा सपोर्ट मार्केट में हम लोगों को दिखाई दे रहा है। इसके नीचे जाएगा तो और सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस रहेंगे। हम एग्जैक्टली देखते हैं हमारे लेवल्स पे, टीएम लेवल्स पे कि मार्केट को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। अभी तक आप लोग कंटिन्यू देखते आ रहे होगे तो आपको समझ ही होंगे कि लेवल्स कितनी इंपॉर्टेंट है और ट्रेड उसी पे किया जाता है। But obviously you should have the plan and the mindset before trading और सिर्फ लेवल के ऊपर ट्रेड करने से कुछ नहीं होता, you have to create the mindset in that way कि किस तरह से ट्रेड किया जाए। Now come to our next point कि ये तो हो गया कि मैंने आपको पॉइंट्स बता दिए कि वर्ल्ड मार्केट में क्या चल रहा है, क्या चीज़ें हो रही है, डेटा आने वाला है, तो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, बहुत बड़ा इवेंट है। तो देखते हैं किस तरीके से मार्केट इसको लेता है और ओपनिंग कहाँ पे होती है। और एक चीज़, जैसे एक्सपायरी डे है तो एक्सपायरी डे है तो मार्केट थोड़ा सा वोलेटाइल रहेगा, उसमें भी specially there is a monthly expiry. तो due to this monthly expiry maybe there will be the possibility of the volatility, but at the same time one sided move भी आने के चांसेस है। बट कहीं ना कहीं हम लोग देख रहे हैं कि मार्केट बॉटम पे आ रहा है तो सपोर्ट लिए जा रहा है, ऊपर जा रहा है तो रेजिस्टेंस लिए जा रहा है, तो ये जोन में मार्केट फिर से अटक जाएगा ना, तो somewhat again as the expiry rule generally जो 60 70 70 80% टाइम होता है, ऊपर जाएगा, प्रीमियम बढ़ेंगे, सेल किया जाएगा, फिर नीचे आएगा, पुट के प्रीमियम बढ़े, बढ़ाए जाएंगे, फिर उसको सेल करके कहीं ना कहीं मार्केट में इंडिसिसिव कैंडल का फॉर्मेशन डेली टाइम फ्रेम पे दिखेगा। So let's come to our point कि हम लोगों को आगे क्या कर सकते हैं। निफ्टी का वीकली का चार्ट है, जैसे अभी तक ये ऑलमोस्ट यहाँ पे हम लोगों ने कल देखा हैमर बनते हुए जा रही थी, बट ये हैमर का आज फिर से <laughs> कन्वर्जन हो गया है, तो कोई कुछ नहीं है अभी। वीकली कैंडल जैसे कि वैसे पड़ी है, ये जो जोन इंपॉर्टेंट है इसी में मार्केट अभी खेल रहा है, तो अभी तक कोई डिसीजन क्लियर मार्केट में नहीं रहेगी, ठीक है। तो जब तक इस लाइन के ऊपर है तो, अ, स्मॉल टाइम फ्रेम पे या इंट्राडे बेसिस पे हम लोग इसको बुलिश कंसिडर कर सकते हैं, और बट अभी तक अल्टीमेटली ये 16,000 के ऊपर नहीं जाएगा तो अल्टीमेटली बुलिश नहीं बनेगा। एट द सेम टाइम अगर आप इसको डेली में भी देख लेते हो, so let's check, uh, on daily time frame, तो डेली में आज के डेट में एक अच्छी कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, कल भी अच्छा फॉर्मेशन हुआ था और मार्केट गैप डाउन ओपन होकर ऊपर की तरफ अच्छी मूवमेंट दिया है। कहीं ना कहीं एंड में एक शार्प सेलिंग मार्केट में आई, बट दैट्स फाइन। ये जो इंपॉर्टेंट लेवल है जो मैंने आपको उस दिन बताई थी उसी के अब 780 की, अब देखो 1 2 3 4 ये कैंडल अगर आप डेली एनालिसिस देखते होंगे तो आपको एग्जैक्टली याद होगा कि ये लेवल की मैं बात कर रहा था, आज वहीं पे क्लोजिंग है, तो समवॉट एट इंपॉर्टेंट लेवल ही मार्केट क्लोज हुआ है। और जैसे कि हम 2-3 दिन से डेटा में भी देख रहे हैं कि 15,800 और 15,700, 15,800 के पुट सेलर काफ़ी ताकत से बैठे हुए हैं। एट द सेम टाइम थोड़ा 2 मिनट और लगेगा, लेकिन आई एम टेलिंग यू कि जैसे लास्ट संडे को हमने एक वेबिनार लिया था एंड ऑब्वियसली मैं वहाँ पे अवेलेबल रहूँगा नहीं रहूँगा उसकी कोई शाश्वत या गारंटी नहीं थी, but still, uh, somehow I manage myself in that particular time frame and मैंने आप लोगों का एक वर्कशॉप लिया था। In that workshop I told one of the strategy. अब ये जो स्ट्रैटेजी में बहुत सारे मैसेज है, सर कौन सी स्ट्रैटेजी है, I am going to explain you. If, uh, यहाँ पे आप जाके देखोगे ना, so you will find there is a MRP option strategy. अब यूट्यूब पे सर्च करोगे तो you will get this video. So this is, uh, I am saying it is my signature strategy because I am having the huge experience about this strategy. And generally even the if market bleeds ना, कि मार्केट नीचे की तरफ आए या मार्केट ऊपर की तरफ जाए, टैंक भी हो जाए, तो और if market give the big movement, somehow I manage this particular strategy because I, I am having, I am, I am having very good hand in this स्ट्रैटेजी। तो मैंने उस दिन वर्कशॉप में ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन की और आपके सामने वो स्ट्रैटेजी बना के दिखाई थी कि हम लोग इस तरीके से कर सकते हैं। Now at the same case अगर उसका मैं रिजल्ट बताऊँ कि obviously this the Opstra site, तो मैंने आपके सामने ये स्ट्रैटेजी क्रिएट की थी इन दैट पर्टिकुलर वर्कशॉप। वो वो चीज़ें आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो। कोई डाउट है तो मैं आगे और कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा। तो उसका जो रिकॉर्डिंग है हमारे ऐप में आपको ज़रूर मिल जाएगा। और वो जो हमारा ऐप है उसका नाम अगर आप Android पे जाके सर्च करोगे TRADE MASTER EDUTECH ये नाम डालोगे तो you will get our app. मैं उसमें वो देखूंगा, अगर आ, मतलब फ्री जो वीडियोस होते हैं ना, you will get some free content also, so उसमें वो अपलोड कर दूंगा, मतलब सभी लोग उसको देख सकते हैं। एट द सेम टाइम एक ऑफर चल रही है जो मैंने पहले भी बताया, दो दिन के लिए है, मतलब 30 june तक है, आप लेना चाहते हो तो otherwise there will be the hike in the prices that you will observe. ठीक है, जो जो भी लर्निंग करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, अदरवाइज मैं इस स्ट्रेटेजी को आपको बताता हूँ कि जैसे हम लोगों ने ये स्ट्रेटेजी लगाई थी, the capital deployed in this particular strategy, मैं आपको बता दूं कि हमने स्ट्रेटेजी लगाई थी तो ऑलमोस्ट एक लाख रुपए के आसपास इसमें कैपिटल लगा था। And now we are sitting with the two thousand rupees profit at the closing basis and that is around two percent return, right. हम लोगों ने वहाँ फ्राइडे को फ्राइडे को डिस्कस किया था, मतलब फ्राइडे को क्लोजिंग बेसिस पे लगाते तो ये सारी चीज़ें होती थी। At the same time within three to four days how you get, how you able to earn the two percent return on your capital along with the safety. इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ना, टाइम लगेगा थोड़ा, but let me explain the things. अब यहाँ पे जो है ना कि कहीं ना कहीं इसकी probability of the profit every day it is increasing. Somewhere I did some, इसमें कुछ मैंने ऑब्वियसली एडजस्टमेंट की थी, right. I did some adjustment and all this adjustment, और ये जब भी एडजस्टमेंट की या छोटी सी एडजस्टमेंट की थी, आई एक्सप्लेन्ड, वो आप लोगों को Telegram CHANNEL पे ज़रूर मिल जाएगा। इवन आप जाके सर्च करोगे पीछे में तो you will get each and everything when I manage it. मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई थी। स्टिल अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया होगा तो Telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। लॉन्गर टाइम फ्रेम पे आपको इसको ज़रूर फायदा मिलेगा। आपको इसको टिप के लिए नहीं लेना है, सिर्फ इतना याद रखना है। तो इसकी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, आप वहाँ पे सर्च कर सकते हो। एंड uh, वैसे सर्च करोगे तो भी मिल जाएगा, बट फेक चैनल बहुत सारे हैं तो इसको ज़रूर याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग अगर सीधा सीधा, ये मैंने उस दिन एडजस्टमेंट बताई थी along with the simple line. अब यहाँ पे जो इंटरेस्टिंग चीज़ है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट देखो। अब कल देखो, कल एक बड़ा डेटा आने वाला है, अगर हम लोग इस स्ट्रैटेजी को नहीं निकालते otherwise two percent is a good return. अब यहाँ पे देखो मैक्सिमम लॉस कितना है, माइनस सेवेंटी नाइन थाउजेंड, राइट। बड़ा लॉस यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा कि इतना बड़ा लॉस है। मैंने उस दिन भी आपको एक्सप्लेन किया ये स्ट्रैटेजी आपको बहुत बेकार लगेगी, but still the result which are getting from this particular strategy is very very good. अब यहाँ पे देखो कि मार्केट है फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड पे है ना, यहाँ पे अब मार्केट यहाँ से कल फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड भी गया ना, स्टिल मैं आपको वो चीज़ें बता दूँ। देखो मार्केट अभी यहाँ पे है तो हमारा क्लोजिंग बेसिस पे हमारा जो प्रॉफिट बनेगा ऑलमोस्ट इतना ही बनेगा नाइनटीन हंड्रेड के आसपास। लेकिन कल अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है या मार्केट थोड़ा ऊपर चला जाता है और या फिर ऊपर जाके क्लोज कर देता है, कहाँ तक 15,800 से मार्केट इवन 16,200 तक आप देखो ऊपर जाएगा तो भी प्रॉफिट बढ़ने वाला है, अगर मार्केट नीचे आएगा तो भी आपका प्रॉफिट बढ़ने वाला है। So obviously I am taking the risk, अगर मार्केट बड़ा मूव कर देता है ऑन आइदर साइड, अप साइड और down side, that is most possible, but along with that particular risk, वो रिस्क के साथ मैं यहाँ पे अपना प्रॉफिट भी इंक्रीज कर रहा हूँ। इवन कल जाके मार्केट 15,300 पे क्लोज हो जाता है ना, तो at this price I am going to make around three percent up plus, right? So and even the market goes to the 15,150 and close there ना, so again I am going to make more profit 4,700, आप समझ सकते हो। सो अभी 2% हो रहा है तो अगेन वो that is around the 4% return आपके बन जाएंगे। तो in this way this strategy is looking good. अगर आप, बट आपको इसको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसको बहुत ज़रूरत है। आपने वो सारे डिटेल देखे ना तो वीडियो को जाके चेक कर सकते हो। Now come to our point कि हम लोग देख रहे थे कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में हम चीज़ें कैसे कर सकते हैं। एट द सेम टाइम अगर हम लोग बैंक निफ्टी को देखें, निफ्टी का कल का कैंडल अच्छा पॉजिटिव था तो आज भी मार्केट रिलायंस कहीं ना कहीं ड्रैग करते गए ऊपर की तरफ गया। अगर बैंक निफ्टी को देखें तो देखो still bank Nifty is in the particular trading zone. And मैंने कल ही आप लोगों से बात की थी कि कहीं ना कहीं यार थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि बैंक निफ्टी की अच्छी क्लोजिंग नहीं दे पाया, क्योंकि जो कल का लो था वहीं से इसने रेजिस्टेंस लेके बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग करने की कोशिश की है, राइट। आपको देखो ये लो से ही इसने रेजिस्टेंस लिया और ये देखा ये पहले दिन का जो लो, लो था यही से रेजिस्टेंस लेके मार्केट कहीं ना कहीं नीचे, अगर ये समवॉट इसके ऊपर क्लोज कर देता ना 33,800 तो अच्छी बात होती, बट ये कभी ऊपर जा ही नहीं सका। एट द सेम टाइम आज भी पूरे दिन भर आपको वीकनेस बैंक निफ्टी में दिखाई दिया होगा। तो बैंक निफ्टी नीचे की तरफ आता है तो एक सेलिंग आ सकती है, but at the same time आप लोगों को नीचे की जो लेवल है कहीं ना कहीं आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा। लेट्स मार्क वन बॉक्स, मैं आपको एक कुछ ये बना के दिखाता हूँ, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट जोन रहेगा thirty two thousand, thirty three thousand hundred और 32,990 के आसपास, मतलब ये कंसिडर कर सकते हैं ऑलमोस्ट 33,000। तो 33,000 टू 30,100 ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी। अगर इसके नीचे चला जाता है तो बैंक निफ्टी में फर्दर वीकनेस आ सकता है, बट स्टिल नाउ वीक तो है ही, बट होने के लिए कल डेटा है तो कुछ भी हो सकता है, तो ये चीज़ हम लोग याद रखेंगे। और ऑब्वियसली हम हमारे लेवल्स को देखेंगे, उससे हम लोग सही ट्रेड को पकड़ सकते हैं और इंट्राडे में बहुत आसानी से प्रॉफिट कर सकते हैं if you are if you are going to follow the discipline, right? So let's uh, discuss our topic कि हमारी कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी और क्या चीज़ें होने वाली है। Before that we are going to check the data also. Data को देखें तो ऑब्वियसली अगर यहाँ पे देखोगे आप तो जो हमारा 15,750 है एट द मनी है दोनों तरफ, हाँ क्लोजिंग ऑलमोस्ट आपको जीरोधा में 799 दिखेगी, बाकी इधर और देखिए, बट 15,750 के दोनों प्रीमियम ऑलमोस्ट सेम है 7486, तो कहीं ना कहीं 150 पॉइंट का कॉम्बिनेशन हो रहा है, तो 750 का 150 निकाल दोगे आप तो क्या बनेगा, सिक्स हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड के पास एक अल्टीमेटली आपका सपोर्ट रह सकता है और ऊपर की तरफ 15,900 एक रेजिस्टेंस रह सकता है, ठीक है। अब कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस या 15,600, बट आपको जो अल्टीमेट हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है वो अभी भी 15,500 पे बैठा हुआ है। और आज के डेट में एक इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को बता दूं कि जैसे हम लोगों ने 15,700 बेचा था, ठीक है, the reason behind the to sell this particular option यहाँ पे आपको दिखेगा कि आज इसी particular open open O I chain जो है वो 15,700 में ही हाईएस्ट था और हमने वही स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे सेल आउट की थी और वही ट्रेड मैंने आप लोगों को दिया था। आप देख सकते हो सबसे हाईएस्ट यहीं पे एडिशन हुई है, पूरा कंपेरिजन कर लोगे इस चार्ट में तो, तो that is one of the good sign. At the same time ऊपर की तरफ आते हैं, कहीं ना कहीं मार्केट में 15,500 एक लेवल रहेगी जो सपोर्ट का काम कर सकती है, ये टूटा तो मार्केट नीचे की तरफ जा सकता है। एट द सेम टाइम अगर ऊपर के साइड में 16,000 यहाँ पे आपको दिखेगा कि जहाँ पे ऑलमोस्ट सबसे हाईएस्ट, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो कहीं ना कहीं 16,000, राइट, 16,000 के आसपास आप लोगों को एक अच्छी और एक इंपॉर्टेंट लेवल मिलेगी जहाँ पे हाईएस्ट, अब आप देख सकते हो highest means highest one crore sixteen lakh forty eight thousand जो पहले से है, तो अभी भी यहाँ पे है, तो कहीं ना कहीं 16,000 अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो मार्केट में एक बड़ी मूवमेंट ऊपर के डायरेक्शन में हो सकती है, ठीक है। अब थोड़ा सा थोड़ा सा अपसाइड में ऊपर के लेवल देखने पड़ेंगे और नीचे के साइड में, क्योंकि गैप अप गैप डाउन हो जाता है तो मार्केट में कहीं ना कहीं 15,500 डेटा से समझ में आ रहा है कि 500 is going to be crucial role, at the same time upside 16,000 is going to be important role. At the same time we just have to understand कि कहीं ना कहीं 15,700 और 800 में काफ़ी, मतलब आज भी, आज के डेट में भी आपको 800 में ओपन इंटरेस्ट दिखेगा और 700 में भी सेलिंग होते हुए दिखेगी आज के डेट में हुई, हमने भी वही ट्रेड किया है अच्छे खासे से। अब यहाँ पे देखते हैं कि आगे क्या होता है। जब तक ये मार्केट 15,700 और 800 में ऐसा ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होकर डेटा जो बन रहा है ना, कहीं ना कहीं somewhat it is looking that कि मार्केट इसको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करना मुश्किल हो सकता है। बट अगर एक अच्छे गैप अप और गैप डाउन से मार्केट इसके बाहर चला जाए, अदरवाइज ये जो रेंज है ना इसमें मार्केट फंसा रह सकता है। बट अगर फिर से फ्लैट ओपनिंग होती है तो ये दोनों लेवल कहीं ना कहीं फिर से सपोर्ट और ऊपर रेजिस्टेंस का काम करने के लिए फिर से रेडी रह सकती है। तो इतनी वन साइडेड मूवमेंट होना मुश्किल हो जाएगा कल के डेट में अगर इसी के आसपास रहा तो, क्योंकि ये जो कॉल सेलर और पुट सेलर दोनों हैं, ये दोनों डिफेंड करने की कोशिश करते रहेंगे। तो कहीं ना कहीं एक बड़े गैप अप के साथ या गैप डाउन के साथ मार्केट एक बड़ी एक या फिर ओपनिंग ही बड़ी कैंडल बन के मार्केट बाहर निकले तो कहीं ना कहीं अच्छा बात दिखाई देगी या होगी। अब देखते हैं कि इस तरह से हम लोग तो डेटा को देखा, अब यहाँ पे और एक बार नज़र दे देते हैं। ये जो हमारा टोटल ओ आई स्टैटिस्टिक है 16,000 में ऑब्वियसली हाईएस्ट है। पुट आज के डेट में अगर देखा जाए तो कॉल साइड में भी अच्छी एडिशन हुई है कहीं ना कहीं 16,000 और 16,100 में, राइट, 16,200 में है, तो ठीक है, अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात तो है नहीं। तो ये जो एक मिनट, अभी टोटल जो ओपन इंटरेस्ट है ना इसको देख लेते हैं। तो 16,000 में हाईएस्ट है, नीचे के टाइम में 15,500 है। बैंक निफ्टी का देखने में कोई मतलब नहीं है, सीधा सीधा पाँच सौ पाँच सौ पॉइंट पे दूर पे आपको मिलेंगे। चलो चाहिए तो आपको एक मैं दिखा देता हूँ। सीधा सीधा बैंक निफ्टी का ओपन करते हैं, लेट्स फाइंड। अब देखो कि अभी क्या है बैंक निफ्टी, तो नीचे की तरफ आओगे थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास है, ऊपर की तरफ जाओगे तो फाइव हंड्रेड पे होगा, थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसके आगे थर्टी फोर थाउजेंड होगा। देखने की ज़रूरत नहीं, वही चीज़ होती है हमेशा बैंक निफ्टी में, खास कुछ डेटा से हम लोग एनालाइज नहीं करते, ठीक है। तो ये इस तरह से रहेगा। अभी ओ आई डेटा में आज देखो पुट में कहाँ से पुट में सेलिंग हुई है भाई, पंद्रह हज़ार से, ठीक है, पंद्रह हज़ार सौ से लेके पुट में अच्छा खासा काम किया गया, बट ऊपर से कॉल सेलिंग भी एडिशनली हम लोगों को दिखाई दे रही है, क्योंकि कल एक्सपायरी अब बहुत लोग स्ट्रैंगल बना के चले जाते हैं और उसके आजू बाजू में बाय कर लेते हैं, कोई आयन काउंटर बनाता है, कोई स्ट्रैंगल बनाता है, बहुत लोग स्ट्रैडल बना के चले जाते हैं, कुछ लोग आयन फ्लाई बना के चले जाते हैं। तो जो ऑप्शन में ट्रेड करने वाले जो लोग होते हैं ना, उनमें एक्सपायरी जैसे आ जाती है ना, तो कहीं ना कहीं वो कीड़े होते ही है कि हम लोगों को कॉल पुट लेना है, बाय करके चले जाना है या फिर स्ट्रैटेजी डालना है बिना मार्केट को समझे। बहुत लोग इसमें ट्रेड करते हैं, मतलब जो जिनको जानकारी है, जिनको समझता है कि रिस्क कितनी है, किस तरह से ट्रेड कर रहे हैं, कल क्या हो सकता है, कल क्या पॉसिबिलिटी है, सोच समझ के अपने रिस्क को, मतलब कैलकुलेटेड रिस्क को लेते हुए ट्रेड करते हैं, तो उनकी बात अलग है, राइट। सो ये सारा डेटा से हम लोगों को समझ में आया। Let's come to our point actually कि हम लोगों को कल निफ्टी में कहाँ ट्रेड कर सकते हैं और किस तरह से हो सकते हैं। कल निफ्टी में जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी वो मैं आपको बता दूं, Nifty thirty June expiry day, right, यही था क्या आज का? हाँ हाँ चलो, अब जो रेजिस्टेंस आएगा ना, लेट्स uh, इसको हटा दूं क्या मैं दो मिनट के लिए? हाँ, हम लोग इसको निकाल देते हैं दो मिनट के लिए, मतलब हमें क्लैरिटी, ये लेवल है तो इंपॉर्टेंट है, याद तो रखना ही है, बट हमें क्लियरली दिखे इसीलिए मैं आप लोगों को ये यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ। इसका कलर चेंज कर लेते हैं, so it should be visible to all of us, right. अभी यहाँ पे हम लोगों को एक चीज़ क्लियरली यहाँ पे दिख रही है, ये हाँ, यहाँ पे एक चीज़ क्लियरली दिख रही है कि ऊपर की तरफ हमारी जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी वो फिफ्टीन थाउजेंड एट ट्वेंटी वन है, ठीक है। अब यहाँ पे कहाँ ओपन होगा, that is again one dramatic question in front of us. अगर मार्केट कहीं ना कहीं इस जोन में ओपन होता है तो नीचे से सपोर्ट है, आपको दिख रहा है पहली बार, दूसरी बार, ठीक है, तो कल तीसरी बार भी सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। लेकिन अगर फिर ये ब्रेकडाउन हो गया ना, ये मतलब अभी मैं फिर से आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बहुत लोग इसके बारे में क्वेश्चन पूछते रहते हैं, ठीक है। तो ये ब्रेकडाउन होना मतलब यहाँ पे याद रखना भाई, ये जो 700 की लेवल है उसको पकड़ना है, यहाँ पे एक लेवल ड्रॉ करके रखो जैसा मेरा बॉक्स था, ठीक है। और फिर जब मार्केट इस लेवल को आके यहाँ पे ब्रेकडाउन करके रिटेस्ट पे एंट्री मिलती है तो बहुत अच्छी बात है। पहले आपकी एंट्री यहाँ पे हो सकती है जो अग्रेसिव ट्रेड करना चाहते हैं, छोटा सा एसएल डाल के, या फिर दूसरी एंट्री आपकी इस जगह पे हो सकती है जब रिटेस्ट करेगा, एसएल छोटा सा ही रहेगा। और रिटेस्ट पे मतलब जैसे वो ग्रीन कैंडल जा रही है ऊपर, ये ऐसे निकलते जा रहा है, आप जाके सेल कर दो, ऐसा नहीं भाई, वो जाने दो, क्लोज नेक्स्ट कैंडल जब बन के नीचे आने लगी तब ट्रेड करना है। जैसे आज मैंने वो पुट आपको फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का पुट सेल किया था, तीसरा ट्रेड जब ये लो ब्रेक होगा तब, अगर ये अच्छे से ब्रेक डाउन हो जाता है तो ये थोड़ा सा ख़राब हो गया, मैं इसको सही कर देता हूँ।
ठीक है। अगर ये 15,700 के आसपास अगर मार्केट इसको आके रिटेस्ट करके ब्रेकडाउन करता है तो हमें नीचे की तरफ 15,644 और 607 के लेवल आराम से दिखने के चांसेस है। सेलिंग प्रेशर आएगा, मार्केट नीचे तेजी से आने की कोशिश करेगा, तो हम लोगों को ये चीज़ अच्छे से याद रखनी है। इसीलिए अगर मुझे मार्केट यहाँ पे मिलता है तो मैं यहाँ पे एक रिस्क ज़रूर ले लूँगा, ठीक है। भले मार्केट यहाँ से सपोर्ट उठा ले तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे, यहाँ पे एग्जिट कर देंगे, क्योंकि वो पहले नीचे आके फिर यहाँ पे भी गया ना, तो यहाँ पे भी मेरा जो एसएल है वो भी जाने के बाद मुझे लॉस नहीं होगा, ठीक है। If I entered at the particular price, यहाँ पे एंट्री किया तो मैं कॉल सेल करूँगा, फिर यहाँ पे भी आएगा तो कोई लॉस होने के चांसेस कम है। तो देखते हैं किस तरह से, और मार्केट यहाँ आएगा तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो इस तरह से हम लोग ट्रेड कर सकते हैं कल अगर यहाँ पे सेलिंग आती है तो। नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा, अगर मार्केट इस जोन में ही रहता है और इसके कहीं ना कहीं सपोर्ट ले लेता है तो सपोर्ट और ऊपर से रेजिस्टेंस, तो कहीं ना कहीं मार्केट में हम लोगों को एक साइडवेज मोमेंटम मार्केट में मूवमेंट दे सकती है। तो उस साइड में देखेंगे कि अगर मार्केट नीचे से आके सपोर्ट बनाता है तो पुट सेल करेंगे, ऊपर से रेजिस्टेंस लेता है तो कॉल सेल करेंगे, ठीक है, सिंपल सी चीज़ रहेगी। या फिर हम लोग स्ट्रैंगल बना के भी जा सकते हैं, ऊपर से कॉल सेल करेंगे, दूर का नीचे से पुट सेल करेंगे। मार्केट इसमें डेढ़ दो घंटा रहा तो आपका प्रॉफिट बन जाएगा, वन परसेंट तो आराम से दो परसेंट आप लेके जा सकते हो मार्केट से, ठीक है। अल्टीमेटली जो हमारी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी, अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट कर देता है, ठीक है, तो इसको ब्रेकआउट करता है थोड़ा ध्यान रखना, ये एक, एक जोन आएगा जहाँ पे रेजिस्टेंस लिया जाएगा मार्केट का, फिर दूसरा एक जोन रहेगा, ये, ये जो पॉइंट है यहाँ पे भी, मतलब इसमें फिर आपको कुछ ना कुछ पॉइंट्स मिलेंगे कि ऐसा, फिर ये ऐसा, तो ये एकदम कंटिन्यू जा, देखो जाने के लिए जा सकता है, बट वो पॉसिबिलिटी कितनी है वो हमें सोचना है। <coughs> सॉरी, तो हो सकता है कि maybe there will be the possibility कि वो सीधा सीधा ऊपर ना जाए, तो अभी तो ये दिख रहा है, तो कहीं ना कहीं वो पॉइंट को ध्यान रखते हुए हम लोग पुट सेल कर सकते हैं। कैसे सेल करेंगे कि मार्केट यहाँ पे है, आपको एंट्री लेना है, fifteen thousand eight twenty five thirty के आसपास होगा, तो जाके फिफ्टीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी का पुट देखो या सेवन हंड्रेड का पुट देखो। सेवन हंड्रेड का पुट अभी कितने प्राइस पे, फिफ्टी फाइव पे, कल यहाँ पे मार्केट कहाँ रहेगा, पच्चीस तीस रुपये के आसपास मिल ही जाएगा यार, तो उसको बीस पच्चीस का सेल करो, फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का जाके बाय कर लेना, पाँच दस वाला, सात आठ रुपये वाला बाय करना है, तीस वाला सेल करना है, या फिर और उससे नीचे देखो, ठीक है, बीस पे वो मिलेगा तो तीन रुपये वाला बाय कर लो, जैसे मार्केट ऊपर जाएगा आपका प्रॉफिट बन जाएगा। So in this way you can manage your trade. और ट्रेड पैसा कितना लगता है इसके लिए, twenty to twenty two thousand, बीस से बीस हज़ार रुपये, बीस से बाईस हज़ार रुपये लगेंगे, उससे ज़्यादा नहीं लगता है हेज करके रखोगे तो, राइट। अब यहाँ देखते हैं कि अगर मार्केट इसको ब्रेकआउट करता है तो भैया हम बुलिश हो जाएंगे, नाइन फोर्टी के ऊपर कुछ नहीं देखेंगे, बुलिश हो जाएंगे मतलब आग बंद करके विदाउट स्टॉप लॉस मार्केट ऊपर जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि ऊपर जाएगा तो वोलेटिलिटी क्रिएट होगी तो obviously, but we will we will try to make the bullish trade, और उसमें लॉस भी हो तो चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि मैक्सिमम टाइम हम लोग यहाँ पे पैसा बना ही लेते हैं। दूसरी चीज़, अगर हम लोग यहाँ सेल मिलते हैं और मार्केट नीचे आके इसके नीचे भी चला जाता है तो भैया चले जाओ, कंटिन्यू रहो, फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड भी मिलने के चांसेस काफ़ी रहेंगे, पाँच 15,500 भी it will be also visible below that, ठीक है। ये भी हम लोगों को नीचे की तरफ देख सकता है। मैंने कोई लेवल नहीं बनाया, वो लेवल मैं Telegram पे जाके बता दूंगा आपको, या खुद होगी सप्लाई डिमांड के जोन से इतने दिनों से बता रहा हूँ तो आप भी निकाल सकते हो, या कल मैं बता ही दूंगा। एंड if unfortunately एक बड़ा गैप डाउन हो गया, ठीक है, ये यहाँ पे ओपन हो गया, तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ किस तरह से प्राइस एक्शन बनता है। ऑब्वियसली इस लाइन के नीचे 15,600 के नीचे, ये 607 या 608 है, but you can take it as a round number 15,600 के नीचे I will try to go bullish, sorry bearish, but ऐसा नहीं कि मार्केट यहाँ ओपन होगा और ये ऊपर आएगा, ठीक है, तो यहाँ आग बंद करके सेल नहीं, नहीं, यहाँ देखेंगे प्राइस एक्शन क्या होता है, जैसे नीचे आएगा we will try to sell the call और basically will try to buy the put. हम बीरिश हो जाएंगे, मार्केट नीचे आने की कोशिश करेगा, या यहाँ ओपन होकर नीचे आता है तो भी हम लोगों को एक सेलिंग का मौका मिलेगा। मार्केट 15,500 के 500 तक तो जाना चाहिए यार, इसके बीच में रुकने के चांसेस कम है और तेजी से जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक ही कैंडल ऐसी बड़ी बना सकता है मार्केट की, बिल्कुल। लेकिन याद रखना है 15,500 जैसे आएगा, अभी यहाँ पे विजिबल नहीं, यहाँ कहीं तो भी होना चाहिए इस जगह पे है, ये 480, तो यहाँ कहीं तो भी 15,500 होगा। तो 15,500 पे मार्केट आया तो फिर से टाइम पास करने के लिए रेडी है, बड़ा ओपन इंटरेस्ट है। 15,500 ब्रेक हुआ तो भैया 15,400 15,300 के लेवल ओपन है सीधा सीधा। तो देखते हैं, क्योंकि पता चला गैप डाउन ओपन होगा 15,500 पे हो गया, राइट, होने के लिए कुछ भी हो सकता है, तो हम हर एक स्ट्राइक प्राइस को तो डिस्कस नहीं कर सकते, but as of now obviously you may understood कि हम लोग क्या बात कर रहे हैं, प्लान किस तरीके से है। तो मार्केट अगर नीचे आता है तो सेल ऑन द राइज का कॉन्सेप्ट रहेगा, ऊपर चला जाता है तो बाय ऑन द डिप्स का रहेगा। लेकिन बाय ऑन द डिप्स मतलब ऐसे ऐसे कहीं पे भी डिप पे बाय नहीं करना है। Obviously we will go bullish above 15,940. So hopefully I cleared each and every point about the Nifty, how we can uh, plan our trade tomorrow. At the same time we will check our levels in the Bank Nifty also. Again uh, Bank Nifty for the 30 june monthly expiry है, थोड़ा सा ध्यान के करिएगा। Bank Nifty is looking quite simpler than the Nifty. 33,368 के आसपास ऑब्वियसली यहाँ पे फिर से एक लेवल निकालना है। क्यों ये दिख रहा है आप लोगों को, ये शेडोज ये दिख रहे हैं यहाँ पे, तो ये ध्यान में रखिएगा कभी भी, क्या ना मार्केट ऊपर जाता है फिर एक कैंडल शेडो बना के नीचे आ जा सकता है, ठीक है। तो ऑलवेज तो ऊपर कहीं ना कहीं 33,532 का रेजिस्टेंस है, 532 टू 481 ये रेजिस्टेंस का जोन है, इसके ऊपर बैंक निफ्टी पॉजिटिव बनेगा, तब तक बैंक निफ्टी में पॉजिटिविटी नहीं आ सकती। जब भी बैंक निफ्टी यहाँ मिलेगा सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है, यू कैन सेल. अगर ये ब्रेकआउट हो जाते हैं तो भैया सेल मत करना, फिर हम लोग बैंक निफ्टी में हल्के से बुलिश हो सकते हैं। दूसरी चीज कि यहां से अगर बैंक निफ्टी नीचे आता है सीधा सीधा आपको 33,125 और 33,075 के आसपास मिलेगा। इसके नीचे फर्दर आपको निफ्टी में जैसे बताया वैसे ही प्लान है, आप जाके चार्ट को चेक कर सकते हो and you can analyse also. So do some homework for yourself only.
As I am telling you, वैसे ही आप लोगों को भी एक प्लान बनाना है, draw the levels, think on the chart कि क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। If you have the plan ना, so trading can be very easier for you people. So friend, thank you for listening my video again and share this video, subscribe our channel and if you अभी तक वो आपने बेल बटन नहीं प्रेस किया तो ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। Whenever we upload any video you will get the quick notification. At the same time maximum लोगों तक आपके जो भी दोस्त होंगे, आप लोगों को एनालिसिस अच्छा लगता होगा कि जो हम लोग लो, रोज अपलोड करते हैं आपके लिए, मैं आप लोगों के लिए बनाता हूँ, प्लान बनाता हूँ and many things that I am explaining, it's not like that कि मुझे लेवल देना है, ये बताना है। At the same time I am explaining each day कि लास्ट डे में एक्टिविटी क्या हुई है, उसमें रीज़न क्या थे, कहाँ पे ट्रेड पॉसिबल था, किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, ये शायद ही कोई इतना डिटेल में सिखाता होगा। And obviously if I am telling you each and everything in detail, it takes some time, it will require time. But many people है ना, if you are go, मतलब आप जाके देखोगे ना, if you observe, the people are observe watching this particular video for 6 to 7 minutes. So I am creating the video for 36 minutes, few people are watching, मतलब एवरेज देखो ना 7 से 8 मिनट देखते हैं। तो भैया ये बाकी जो चीज़ें हैं ना, मैं आप लोगों को गाने बता रहा हूँ, सॉन्ग बता रहा हूँ, है ना, फालतू की बातें कर रहे हैं हम लोग, तो ठीक है, जो भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। But those who are serious learner ना, उनके लिए बहुत काम की चीज़ है। And obviously you are gaining some knowledge from me, at the same time your trading should be better day by day, right? That is my promise. If you are listening each and every video na, one day you will, और obviously आपको अभी तक वो दिख रहा होगा कि कितना आप में डिफरेंस आ चुका है, बट ठीक है, इट्स ओके। मैं बाकी लोगों को जैसा नहीं करता कि वीडियो बनाना है बनाना है, जो भी बनाता है दिल से बनाते हैं हम लोग, शिद्दत से काम करते हैं। So that's fine. Thank you for today only and we will meet soon in the next video. Thank you once again.